Hello friends, this is Rupesh Kumar from learning with Rupesh. स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel learning with Rupesh में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम भारत के कुछ प्रमुख नदियों के उद्गम स्थल तथा उनकी लंबाइयों के बारे में जानेंगे, जो अक्सर एग्जाम्स में भी पूछा जाता है। फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो शुरू करते हैं। चलिए सबसे पहले हम सिंधु नदी के बारे में जानेंगे। सिंधु नदी का उद्गम स्थल कहाँ से है? मानसरोवर झील के निकट तिब्बत में। यानी सिंधु नदी कहाँ से निकलती है? मानसरोवर झील के निकट तिब्बत में, और इसकी लंबाई है 2880 किलोमीटर। रावी नदी, इस नदी का उद्गम स्थल है रोहतांग दर्रे से तथा इसकी लंबाई है 725 किलोमीटर। नेक्स्ट चिनाब नदी। चिनाब नदी का उद्गम स्थल है लाहुल घाटी के बड़ा लाचा दर्रे से, यानी ये नदी लाहुल घाटी के बड़ा लाचा दर्रे से निकलती है और इसकी लंबाई है 1180 किलोमीटर। व्यास नदी। व्यास नदी का उद्गम स्थल है रोहतांग दर्रे के निकट व्यास कुंड से और इसकी लंबाई है 460 किलोमीटर। चलिए नेक्स्ट देखते हैं झेलम नदी। झेलम नदी का उद्गम स्थल है वेरीनाग झरने से और इसकी लंबाई है 725 किलोमीटर। Next river is Ganga नदी। फ्रेंड्स, आई होप आपको गंगा नदी का उद्गम स्थल पता होगा। गंगा नदी का उद्गम स्थल है गंगोत्री हिमनद से तथा इसकी लंबाई है 2500 किलोमीटर।
रामगंगा नदी। फ्रेंड्स, रामगंगा नदी का उद्गम स्थल है गढ़वाल की पहाड़ियों से और इसकी लंबाई है पाँच सौ छियानवे किलोमीटर। इसी तरह कोसी नदी। कोसी नदी का उद्गम स्थल है गोसाई थान से तथा इसकी लंबाई है 730 किलोमीटर। चलिए अब हम नर्मदा नदी के बारे में जानेंगे। नर्मदा नदी का उद्गम स्थल है अमरकंटक पठार से तथा इसकी लंबाई है एक हज़ार तीन सौ बारह किलोमीटर। गोदावरी नदी। गोदावरी नदी का उद्गम स्थल है नासिक ज़िले से और इसकी लंबाई है एक हज़ार पाँच सौ किलोमीटर। महानदी, इसका उद्गम स्थल है छत्तीसगढ़ की उच्च भूमि से तथा इसकी लंबाई है 860 किलोमीटर। चलिए इसी प्रकार नेक्स्ट देखते हैं। कावेरी नदी। कावेरी नदी का उद्गम स्थल है ब्रह्मगिरी श्रृंखला से और इसकी लंबाई है 760 किलोमीटर। सोन नदी। फ्रेंड्स, सोन नदी का उद्गम स्थल है अमरकंटक की पहाड़ियों से तथा इसकी लंबाई है 770 किलोमीटर। चलिए अब दामोदर नदी के बारे में जानते हैं। इसका उद्गम स्थल है छोटा नागपुर पठार से दक्षिण पूर्व से निकलती है और इसकी लंबाई है 600 किलोमीटर। अगली नदी का नाम है वैतरणी नदी। इसका उद्गम स्थल है क्योंझर पठार उड़ीसा से तथा इसकी लंबाई है 333 किलोमीटर। घाघरा नदी। फ्रेंड्स, घाघरा नदी का उद्गम स्थल है मपसा तुंग से और इसकी लंबाई है 1080 किलोमीटर। नेक्स्ट रिवर है चंबल नदी। इसका उद्गम स्थल है जानापाव पहाड़ी से और इसकी लंबाई कितनी है? 960 किलोमीटर।
चलिए अब हम यमुना नदी के बारे में जानेंगे। यमुना नदी का उद्गम स्थल है यमुनोत्री ग्लेशियर से और इसकी लंबाई है एक हज़ार तीन सौ पचहत्तर किलोमीटर। चलिए अब हम सतलुज नदी के बारे में जानेंगे। सतलुज नदी का उद्गम स्थल है मानसरोवर के निकट राक्षसताल से और इसकी लंबाई कितनी है? एक हज़ार चार सौ चालीस किलोमीटर इसकी लंबाई है। फ्रेंड्स, आज का यह वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। जल्द ही मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, कुछ नए प्रश्नों के साथ।